TV popular actress Avneet Kaur आजकल काफ़ी सुर्खियों में बनी हुई हैं, क्योंकि वो बॉलीवुड में डेब्यू करने जा रही हैं। वो नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ फिल्म टीकू वेड्स शेरू में नजर आएंगी, जिसकी प्रोड्यूसर एक्ट्रेस कंगना रनौत है और डायरेक्ट साई कबीर ने की है। अवनीत आजकल अपनी फिल्म के प्रमोशन में बिजी हैं। हाल ही में वो ब्लैक कलर की बेहद शॉर्ट ड्रेस में नजर आई। उनके इस आउटफिट को लोगों ने बिल्कुल पसंद नहीं किया और सबने तरह तरह के कमेंट्स करने शुरू कर दिए। एक यूजर ने उनके इस ड्रेस के बारे में लिखा, definitely she will be a flop, all that she is doing to get selected is such dresses. तो वहीं एक दूसरे यूजर ने कमेंट किया, उर्फी का इन्फ्लुएंस। एक और यूजर ने लिखा, पाँच मीटर के पैसे मुझसे ले ले और सही से मिलाकर पहन लेना। एक यूजर ने लिखा, इसको लगता है छोटे कपड़े बॉलीवुड का टिकट है। अवनीत की आने वाली फिल्म की बात करें तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ उनकी फिल्म टीकू वेड्स शेरू का हाल ही में ट्रेलर रिलीज हुआ था। एक तरफ जहां लोगों को ट्रेलर पसंद आया, तो वहीं दूसरी तरफ नवाजुद्दीन और अवनीत के किसिंग सीन को लेकर दोनों काफी ट्रोल हो रहे हैं। टीकू वेड्स शेरू 23 जून को प्राइम वीडियो पर स्ट्रीम होगी।
आदि पुरुष ने सिनेमाई दुनिया में अपनी शानदार एंट्री कर ली है। ओम राउत द्वारा निर्देशित और टी सीरीज और रेट्रो फिल्म्स द्वारा निर्मित हिंदू महाकाव्य रामायण पर आधारित इस महाकाव्य कहानी ने दर्शकों और आलोचकों के समान रूप से ध्यान आकर्षित किया है। प्रभास, कृति सेनन, सैफ अली खान, सनी सिंह जैसे स्टार स्टड के साथ आदि पुरुष दर्शकों को जीवन से बड़े पात्रों के माध्यम से एक अविस्मरणीय यात्रा पर ले जाने का वादा करता है। अब जब दर्शक इस सिनेमाई चमत्कार को देखने के लिए उमड़ रहे हैं तो आदि पुरुष के बारे में जनता की राय सामने आने लगी है। सोशल media पर कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी हैं जो इस फिल्म की बेवजह आलोचना कर रहे हैं। वहीं मूवी देखकर लौट रहे लोगों का कहना है कि फिल्म के डायलॉग बेहद घटिया हैं, आदि पुरुष को इससे बेहतर स्तर पर बनाया जा सकता था। ये बात ऑडियंस की है, पर जो बात लोगों को सस्पेंस में डाल रही है वो ये है कि अगर फिल्म दर्शकों को पसंद नहीं आ रही तो फिल्म की कंटिन्यू सक्सेस का क्या राज है। माना जा रहा है कि ये एक स्कैम है जो मूवी को सक्सेस को दिखाने के लिए किया जा रहा है, जिसका कारण मूवी की एडवांस बुकिंग को माना जा रहा है। देखने वाली बात होगी कि अब आदि पुरुष की ये नकली सक्सेस मूवी को कितना फ़ायदा करवा पाती है।
बिग बॉस की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है कि शो का कोई कंटेस्टेंट शुरू होने के 12 घंटे के अंदर ही बेघर हो गया। दरअसल सैटरडे को बिग बॉस ओटीटी टू की धमाकेदार शुरुआत हुई और ग्रैंड प्रीमियर खत्म होते ही शो के कंटेस्टेंट पुनीत सुपरस्टार हर किसी के लिए सिरदर्द बन गए। उनकी हरकतें कुछ ऐसी थी कि बिग बॉस को घर वालों की आपसी सहमति से पुनीत को शो से बेदखल करना पड़ा। लेकिन लगता है कि इससे पुनीत पर कोई खास असर नहीं पड़ा है। शो से बाहर निकलने के बाद भी पुनीत कुमार का बड़बोलापन जारी है। उन्होंने अब एक वीडियो शेयर करते हुए कहा है, पुनीत कुमार सबका बाप था, है और रहेगा। पुनीत सुपरस्टार ने प्रीमियर एपिसोड खत्म होने और लाइव फ़ीड शुरू होने के साथ ही अजीब हरकतें शुरू कर दी थी। रात में जहाँ वो बाथरूम में मुँह पर टूथपेस्ट लगाते और सिर पर फिनाइल की बोतल डालते हुए दिखे तो वहीं अगले दिन सुबह उठते ही उन्होंने नॉन स्टॉप बोलना शुरू कर दिया। अब घर से बेघर होने के बाद पुनीत ने एक पंद्रह सेकंड का वीडियो शेयर किया है। इसमें वो कहते हैं, दोस्तों, मेरे पास लाखों लोगों के मैसेज आए कि पुनीत भाई, तुम्हारी वजह से हमने जियो सिनेमा के ऐप को अनइंस्टॉल कर दिया है। अब हम शो नहीं देखेंगे क्योंकि पुनीत कुमार बाप था, बाप है और बाप रहेगा इंडस्ट्री का। इतने चाटे मारूँगा। गैल गैडोट, जेमी डोर्नन और Alia Bhatt starrer action film Heart of Stone के मेकर्स ने आखिरकार अपकमिंग हॉलीवुड फ़िल्म का ट्रेलर जारी कर दिया है। फ़िल्म में गैल गैडोट को राहिल स्टोन के रोल में दिखाया गया है, जो एक हाईली अकॉम्प्लिश्ड स्पाई हैं, जो सीक्रेटली चार्टर की मेंबर भी हैं। एक कोवर्ट ऑर्गेनाइजेशन जो ग्लोबल सेफ्टी के लिए पोटेंशियल थ्रेट्स को विफल करने के लिए एडवांस्ड टेक्नोलॉजी पर निर्भर करता है। राहिल को एक कंज्यूमेट प्रोफेशनल बनने के लिए तैयार किया गया है, एक शानदार फ़ील्ड एजेंट जो काम पर फोकस्ड रहता है, आंकड़ों को फिगर आउट करता है और किसी पर भरोसा नहीं करता। तो वहीं आलिया भट्ट एक टेक सेवी हैकर किया धवन का रोल प्ले कर रही हैं, जो चार्टर के सबसे शक्तिशाली हथियार को चुरा लेती हैं। ट्रेलर में दो महिलाओं को मुश्किल में दिखाया गया है, जबकि रेचल चार्टर की रक्षा करने की कोशिश करती है और किया इसके रहस्यों को एक्सपोज करने की कोशिश करती है। ट्रेलर को मिले जुले रिएक्शंस मिले हैं। एक तरफ़ जहाँ आलिया के हॉलीवुड डेब्यू को हर कोई अप्रिशिएट कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ़ कुछ लोग ट्रेलर में उनके बेहद कम स्क्रीन टाइम के लिए उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। एक फ़ैन ने लिखा, आलिया ने negative role, wow that sounds cool. तो वहीं एक दूसरे यूज़र ने लिखा, congratulations Alia, you are amazing one always, keep it up. तो वहीं आलिया के कम स्क्रीन टाइम को लेकर एक यूज़र ने कमेंट किया, you are barely seen in the trailer, too short appearance for a Bollywood star. तो वहीं एक दूसरे यूज़र ने कमेंट किया, तुझे तो फुटेज ही नहीं दिया इन्होंने आलू। Film Heart of Stone 11 अगस्त को थिएटर्स में रिलीज़ होगी।
करण और दृशा संडे दोपहर को ऑफिशियल तौर पर पति पत्नी बने और फिर वो रिसेप्शन के लिए तैयार हुए। दृशा अपने बेज फ्लोइंग गाउन और करण अपने टक्सीडो और बाउटी में बेहद खूबसूरत कपल लग रहे थे। दोनों की शादी की तस्वीरें भी इंटरनेट पर छाई हुई हैं। कपल अपने शादी की आउटफिट में बेहद प्यारे लग रहे थे। करण देओल ने इंस्टाग्राम पर लिखा, the beginning of a beautiful journey in our lives. We are overwhelmingly thankful for the abundant blessings and well wishes that surround us. Karan Deol के पापा और एक्टर सनी देओल और उनके छोटे बेटे राजवीर ने media को मिठाइयां बांटी। साथ ही बॉबी देओल ने अपनी वाइफ और बेटे के साथ media को पोज दिया। शादी के रिसेप्शन में तमाम बॉलीवुड स्टार्स ने शिरकत की। रणवीर सिंह की मां अंजू भवनानी और बहन रितिका और एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण भी रिसेप्शन में मौजूद रहे। वहां आमिर खान थे। जीन्स और ब्राउन कलर के शॉर्ट कुर्ते में उन्होंने स्माइल की और salman खान सूट में नजर आए, अपने बॉडीगार्ड्स के साथ फंक्शन में पहुंचे। वहीं एक्टर धर्मेंद्र ने बेहद प्यारी स्माइल के साथ media को ग्रीट किया। साथ ही उन्होंने अपने दोस्त और एक्टर शत्रुघ्न सिन्हा के साथ पोज दिए। जैकी श्रॉफ सूट में नजर आए, साथ ही उन्होंने नेपाली कैप भी पहनी हुई थी। रिसेप्शन में सुनील शेट्टी, कॉमेडियन कपिल शर्मा अपनी वाइफ के साथ, अनुपम खेर और पूरा देओल परिवार मौजूद रहा।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.